दोस्तो पानी का क्या मैतो है गर्मियों में हर कोई जानता है क्योंकि पानी की किलस से बूंद बूंद के लिए हर कोई परिसान रहता है गर्मियों में वह चाए ग्रामेडों की बात करें या सेहरों की बात करें और इस वक्त आप जो जड़ने बैते हुए देख पा रहे होग के पानी बारिस का है है तो N Notice यह पाईपलाइन होती है जो टेंग gy wrong and पर पानी सब्लाइए चुकी है और उसका पानी ऑन कर वह कर वेनश और नाड़ी में आज़ा है आप देख रहे होगी कि उपर से वहाँ से वहाँ पाइपलाइन है और वहाँ से वह पाइपलाइन पूरी की पूरी टूट चुकी है और पूरी धर्णे की रूप में तई लीटर पानी है जो वेस्ट बहे रहा है और इस नाडी में आ रहा है और नाडी की बात करें तो आप सोच रहे होगी कि नाडी तो साफ होगी नाड़ी में पानी आ रहा होगा परन तो बता दे आपको कि नाड़ी पूरी की पूरी गंदी हो रखे है और इसमें जो भी पानी पूरा का पूरा पानी आ रहा है वो पूरा दुसित पानी है इसमें एक्टा हो रहा है और जो बारिष की दिनों में पहली बारिष, प्रिमान्सुन की पहली बारिष हुई थी और उसमें जो पानी आया था, उस पानी थोड़ा सा इकटा हो गया था उसके बाद जो ये सुबह से खूटा हुआ है इसमें कई हजारों लीटर पानी बैकर इस वैनस और नाडी में आ रहा है और जड़नों के रूप में उपर से जो पानी आ रहा है वो तो पूरा साफ है आप देख सकते हो कि पानी पूरा का पूरा साफ है परंतु इस नाड़ी में जाते ही पानी पूरा का पूरा है जो दूसरी तो जाता है उसका पानी कोई सद्विप्योग में नहीं लिया जाता है कोई काम का नहीं होता है कि पानी पूरा खा पूरा दूसरी दो जाता है और हम बताएंगे आपको उपर की भी तस्यूरे बताएंगे जहाँ पर यह पानी बह रहा है और जड़नों के रूप में पानी सुबह से लगातार बह रहा है और अक्सर हम लोगों से हमने बाचीत की तो यहां का लोगों का कहना है कि यह पानी अक्सर यहां पर बैता ही रहता है क्योंकि पाइपलाइन है जो फूरती रहती है उसके दोरान पानी है जो बैता ही रहता है कई हजारों लीटर है जो उपर से पानी ज़र्णों के रूप में जो लगाता सोबे से चलना और इसमें जो आदा पानी वह तो बारिश से आया था परनतु जो आदा पानी है वह जो पाइपलाइन-फूटी ही उस वज़र से आ रहा है जंडो humour रूप में Lindsay इस लिए बत्रों का लुक्त उठा रही है आप देख सकते हो इससे बाजस्त करेंगे पाणिया से बहरा है अप आपका शुबने से बाढ़ है यहा एक हाई वहां बेहरा है पानिया अपने सब्सक्राइब पानिया ग्रें पांस इस बैढ़ा है यह नहीं पॉए जाता है हुए यह कुछ काम करनी है पानी इसमेला ब्यक्ति द्यान कितने सारे जीवानों होते हैं हमने से मत्सर होते हैं गर्मियों के कारण बीमारिया फेलती हैं क्योंकि यहां कि सफाय भी नहीं की हुई है पास में देख सकते हो तो बबूल यह पूरी तरह कच्रा डाला हुआ पड़ा है कि सफाय कभी नहीं होती ना कि 25rev में सका दिर्वाण कराता है मेरे सापसे उसके बाद अभी तक इसकी सफाय कभी नंवैं नंहीं हो हुए और एसकी साफसाइक समय पर की जाए तो यहां पर पानी सधूपयों में लिया जासकता है पानी पूरा लुआते है बटक चोटे तो दोस्तों देखिए कि यह जड़नों की तरफ पानी है जो सुबस से बैरा तो हम आपको अगली तस्वीरे बताएंगे जहां से वह पाइपलाइन पूटी है और हजारों लीटर पानी है जो वेस्ट बैराज जोड़े रही हमारे साथ चल्डाँ । अब बन्हाड़ भूस्ट पर चूस प्राइब है